117 मीटर का छक्का, मुझे तो याद नहीं पड़ता मैंने लास्ट टाइम कब कोई देखा था कोई इतना लंबा छक्का, जो अभी तक बेस्ट कैचेस हुए हुए हैं इस टूर्नामेंट में, उसमें से एक कैच इसने पकड़ा हुआ।
और शामी ने आखिरी ओवर में 28 रन और 117 मीटर का जो छक्का उन्होंने खाया, माय गॉड।
जय हिंद दोस्तों, जीटी जैसी टीम को धराशायी कर दिया गब्बर ने और बेयरस्टो, नो बेयरस्टो नहीं, राजपाक्सा और गब्बर की जोड़ी ने कमाल की आ, स्टार्ट दी और उसके बाद जो रही सही कसर थी वो पूरी कर दी लिविंगस्टन ने। इस आईपीएल का सबसे शानदार छक्का, 117 मीटर लंबा छक्का हमें देखने को मिला। मैच इतना शानदार था, बहुत हटकर था, तो रिएक्शन भी हटकर होगा। देखते हैं Pakistani media का किस प्रकार का रिएक्शन है इस जीत पर। उसके बाद हम जीटी की बैटिंग पर थोड़ी बात करेंगे।
तो बल्ले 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 बड़ा 16 ओवर, 18 ओवर का कहा था मैंने।
बिल्कुल जी, when uh, you, as they say, when the uh, life like gives you a lemon, so you make sure make a lemonade out of it. And when you get the opportunity, 30 गेंदों पे 27 तो आप एक ही ओवर में पूरा कर दें। और टीम को भी जरूरत थी, बिल्कुल जैसी आपसे कहा था कि जैसे ये क्लोज पहुंचे विद टचिंग डिस्टेंस, तो इनको चाहिए जल्दी से जल्दी ये टोटल पूरा करें और उसका भरपूर फायदा होगा इनको नेट रन रेट इंप्रूव करने के लिए। 117 मीटर का लंबा छक्का, 117 मीटर, मुझे तो याद नहीं पड़ता मैंने आखिरी दफा इतना लंबा छक्का, इतना बड़ा छक्का।
मॉन्स्टर, मॉन्स्टर, हा हा। आपको आखिरी दफा शामी को एक ओवर में 28, 3 छक्के, 2 चौके, 1 दुक्का, कभी याद है?
पांड्या भी बीच में थोड़ा हंस रहा है, मुस्कुरा रहा है, क्या बोले,
भाईजान की हंसनी है, ए शर्मिंदगी है कि ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੀ ਕੀਤਾ ਨਾ ਸੰਗੀਆਂ ने। तो भाईजान अगर आप आखिरी 2 बालों पे 2 छक्के लगा सकते हैं, टवाटिया टवाटिया टवाटिया, तो we have Livingstone, you have to give credit to Agarwal. उसने अपने आप को नीचे नीचे, राजा पक्से बहुत अच्छा, धवन देखे somewhat it was a slow innings but things were always under control.
नहीं जैसी चाहिए थी वैसी ही नहीं।
मैं वही कह रहा हूं, things were always under control. मैंने कहा यार 3 ओवर में 30 करना है, ਸੰਗੀ ਮਰਵਾ ਨਾ ਦੇਣ, ए शर्मिंदगी ना हो जाए कितने 18 ना जीतन ना क्या, हम है ना, हम 18 नहीं हम 16 में जीतेंगे।
हुसैन कह रहे जी पंजाब मोहसिन सार और बुर्रा होगा कमाल।
ओ बल्ले बल्ले बल्ले,
देखिए आजकल दुनिया क्रिकेट में लिविंगस्टन जैसा हार्ड हिटिंग बैट्समैन बहुत कम है।
लिविंगस्टन की स्पेलिंग ठीक कर देंगे यार, आगे चले, हाँ कर देंगे।
चलो कर देंगे, आपको समझ आ गई ना, और जल्दी में लिखता है बंदा, थोड़ा आगे पीछे हो जाता है।
हाँ
और इतना फिरोशियस किस्म का हिटर जो है, 117 मीटर का छक्का, मुझे तो याद नहीं पड़ता मैंने लास्ट टाइम कब कोई देखा था कोई इतना लंबा छक्का।
और बहुत ही शानदार, जो करोड़ों रुपए इस पे खर्च किए हैं, तो ये बॉलिंग में भी अपनी टीम के लिए जान मारता है, फील्डिंग में भी जो अभी तक बेस्ट कैचेस हुए हुए हैं इस टूर्नामेंट में, उसमें से एक कैच इसने पकड़ा हुआ, और बॉलिंग में भी अपनी टीम का बहुत अहम रोल अदा करता है, दो तीन दो तीन ओवर निकालता है बीच में। और जब पावर हिटिंग की बात आए, second to none, perhaps top of the list at the moment, जो नंबर चार पांच पे या छह पे आते हैं उन बैट्समैनों की बात कर रहा हूं मैं। इतनी शानदार हिटिंग, और मुझे याद पड़ता है कि पाकिस्तान ने 233 रन किए थे एक टी ट्वेंटी मैच में, अभी जब लास्ट टाइम वो इंग्लैंड गए थे। तो जनाब ये मैच ले गया था पाकिस्तान से, बहुत जाके एंड में पाकिस्तान ने इसकी विकेट ली और कहीं ना कहीं पाकिस्तान वो मैच जीता, वरना इसने बहुत धुलाई की हारिस रऊफ वगैरह की और तमाम बॉलर्स की, स्पिनर्स हों फास्ट बॉलर्स हों। शामी हालांकि बहुत पाए का बॉलर है, बड़ा नाम नाम वाला बॉलर है। तीन ओवरों में कितने दिए हुए थे?
पंद्रह।
पंद्रह। तीन ओवरों में पंद्रह, और आखिरी ओवर में देखें जी क्या हाल हुआ, आखिरी ओवर में सारे रन वो पूरे कर गया और बहुत बेहतरीन। जब आपकी टीम को जरूरत भी हो, चीजें अंडर कंट्रोल हो, तो you should do it like what Livingstone did. इससे ना सिर्फ इनको दो पॉइंट मिलेंगे, अभी थोड़ा अपडेट हो जाएगा नेट रन रेट, आपको बताएंगे कि कितना इन्होंने बूस्ट हासिल किया है। हारा एक बहुत गंदा मैच जो पंजाब हारा था, जिसकी बदौलत इनका नेट रन रेट बहुत नीचे चला गया था, वो दिल्ली कैपिटल से जो आठ नौ ओवरों में मैच हार गया था। तो इनको बहुत जरूरत थी कि ये बड़ा मैसिव किस्म की एक विकेट हासिल करें। और देखिए किसके खिलाफ आई है, गुजरात टाइटंस, टेबल टॉपर, जो कि नौ में से सिर्फ एक मैच हारे हैं, बाकी तमाम मैच वो जीते हुए थे, उनके खिलाफ ये जीत आई है। ना सिर्फ इनका नेट रन रेट इंप्रूव होगा, ना सिर्फ पॉइंट्स दो मिले हैं, उसके साथ साथ इनके कॉन्फिडेंस में भी बहुत इजाफा हुआ होगा, क्योंकि टेबल टॉपर को हरा के जो कॉन्फिडेंस मिलता है, जाहिर है कि उसका कोई नेमल बदल नहीं है। बाकी गुजरात के लिए काफी दूसरी टीमें जो देख रही थी भाई इनको कैसे हराया जाए, तो कहीं ना कहीं नजर आया कि हाँ इनको भी हराया जा सकता है और ठीक ठाक हराया जा सकता है। तो मोहसिन भाई बिल्कुल बहुत फायदा उठाया, पहले तो कम टोटल पे रोका और फिर जब टचिंग डिस्टेंस पे आगे सताईस स्कोर तीस गेंदों पे, तो फिर मुड़ के देखा नहीं।
देखिए रिजवान, आज कमाल ये है, जो एक तो ये ईद का तोहफा हमें दिया गया है, तोहफा कबूल छो कबूल छो कबूल छो कबूल छो। बात यह है कि देखिए सबसे खतरनाक बॉलर जो है वो टाइटंस का कौन है? राशिद खान है, ठीक है जी। 21 रन किए हैं उसके ऊपर इन्होंने, इन्होंने कहा कोई मसला ही नहीं है, चौबीस बॉल इक्कीस run, we will take it.
हाँ। समझदारी
Shami was exceptional. या आप कह रहे थे कि भाईजान ये तीन ओवर तो कमाल के कर गया, अब ये नहीं रुकता। मैंने आपसे कहा था फर्गूसन है, हम कर लेंगे रन, कोई मसला नहीं है, और शामी मार खाएगा। और शामी ने आखिरी ओवर में 28 रन और 117 मीटर का जो छक्का उन्होंने खाया, my God. Livingstone ने कहा जी मैंने साढ़े ग्यारह करोड़ लिया, ले जनाब मैं आपको 117 मिनट मीटर का एक करोड़ का छक्का देता हूं, ठीक है, हमने कहा ठीक है। वो कहा एक और छक्का देता हूं एक करोड़ का, ठीक है, हमने कहा ठीक है। वो कहा एक और छक्का देता हूं, हमने कहा ठीक है। फिर चौका चौका दुक्का। तो कहने का मकसद यह है रिजवान साहब आपकी बॉलिंग अच्छी थी, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन देखें धवन होल्ड्स द की। जब हमने चेज नहीं स्टार्ट किया था, मैंने आपको उस वक्त भी कहा था धवन होल्ड्स द की, और आपने बिल्कुल ठीक कहा था कि ये टेलर मेड सिचुएशन है, जिस तरह की रन चेज चाहिए होती है।
धवन और राजपाक्सा ने बासठ चालीस, जी हाँ बासठ चालीस, बासठ चालीस बनाए, छक्के भी दिखाए, लेकिन दोनों के मिलकर इतने छक्के नहीं थे जितने लिविंगस्टन ने, जितने कि लिविंगस्टन ने तीस रनों में दिखा दिए। और एक तो बहुत ही गजब का छक्का, मजा आ गया। जो वहां बैठकर इस मैच को देख रहा था उसे उसकी टिकट के पैसे वसूल हो गए होंगे और आपने भी वसूल कर लिए होंगे आपके चार घंटे। बताइएगा कैसा था मैच। जीटी को इस हार से फर्क नहीं पड़ता, पॉइंट्स टेबल पर अगर बात करें तो कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन पंजाब के लिए इस मैच की इस जीत ने गजब के मोटिवेशन का काम किया होगा। जीटी जो कि इस आईपीएल की सबसे शानदार टीम है, उसे एक सौ तैंतालीस जैसे स्कोर पर रोकना और उसके बाद चेज करना, वो भी चौबीस गेंद शेष रहते, तो बहुत ही शानदार मैच था। आपका क्या ख्याल है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में, अभी के लिए बस यही, जय हिंद।